नमस्कार किसान भाइयों, जैसा कि आप वीडियो में देख पा रहे होंगे, ये करेले की खेती है और इसके अंदर पीलापन आने के कारण जो ग्रोथ है वो रुकी हुई है, फुटाव आ नहीं रहा है और फल भी सेट रूप से नहीं आ पा रहे हैं या अधिकता में नहीं आ पा रहे हैं।
मिलना चाहिए।
जो आ रहे हैं वो टेढ़े पड़ रहे हैं और उनका आकार बहुत ज़्यादा छोटा होता जा रहा है।
तारा वैसे।
जैसा कि आप इस बेल को देख पाएंगे, इसके ग्रोथ एकदम से रुकी हुई है। तो दोस्तों ये हो क्यों रहा है, एक तो इस विषय पे बात होने वाली है।
थोड़ा सा ग्रोथ कर रही है।
क्योंकि हमारे इन किसान भाई ने इसमें तरह तरह की दवाइयों का प्रयोग कर लिया है, उसके बाद भी ये ग्रोथ पे आ नहीं रही है।
बिचौन
दोस्तों इस बार बारिश अधिकता में हो रही है, तो जिसके कारण वातावरण में मॉइस्चर होने के कारण फंगल इन्फेक्शन बढ़ रहा है और साथ ही में जो ज़मीन है उसके अंदर भी फंगल इन्फेक्शन बढ़ रहा है। जैसा कि मैंने इनसे पूछा कि आपने क्या-क्या इसमें दिया है, तो इन्होंने बताया कि इन्होंने अधिकता में इसमें जैसे कोई ग्रोथ प्रमोटर हो गया, उनकी भरपूरता रखी है, जिंक भी इन्होंने लगाया हुआ है इसके अंदर, पोटास भी इन्होंने डाला हुआ है।
तो वो कीड़े ही तो यार तुम भी।
तो बहुत सारी चीज़ें डालने के बाद भी जो सल्फ़र तत्व है वो इन्होंने इसमें नहीं डाला है। कहने का मतलब ये है कि स्प्रे से इन्होंने जो कार्बेंडाजिम मैनकोजेब होता है, फंगिसाइड है, डाला है, बट ज़मीन के अंदर जो फंग, फंगल इन्फेक्शन हुआ है उसे कंट्रोल करने के लिए इन्होंने कुछ भी डाला हुआ नहीं है। तो इसके लिए सल्फ़र की मात्रा अवश्य आप डालिए जड़ों के क्षेत्र में, तो वहाँ से जो फंगल इन्फेक्शन आया हुआ है वो एकदम से रुकेगा और फिर जो ग्रोथ पे हमारी ये फसल है वो आती है, नई इसमें फुटाव देखने को मिलेगी, फल भी अच्छे खासे आएंगे और फिर जो एक तरीके का इसमें टेढ़ापन है फल में या फिर सड़ रहा है, वे सारी चीज़ें भी रुकेंगी। तो इसमें एक तो हो गया फंगल इन्फेक्शन को कंट्रोल करने के लिए सल्फ़र जो जड़ क्षेत्र से डाला जाएगा, यानी कहने का मतलब ये है जो क्यारियाँ बनी हुई हैं उसके अंदर डलवाएं। दूसरा जो स्प्रे में करने वाली चीज़ है, इमिडाक्लोप्रिड जो होती है उसकी मात्रा लेकर के, क्योंकि जो कीट हैं वो लार्वा छोड़ते हैं, जिसकी वजह से जो चैपा होता है वो हमारी फसल पे बनता है और चैपे के कारण भी ग्रोथ कई बार रुकती है। तो कीटों को कंट्रोल करने के लिए इमिडाक्लोप्रिड और फंगल इन्फेक्शन को हम जड़ से भी कंट्रोल करें और ऊपर जो कार्बेंडाजिम मैनकोजेब होता है या तो वो लें या फिर थाइपोनेट मिथाइल बहुत ज़्यादा अच्छा रहता है, उसकी ढाई ग्राम मात्रा पर लीटर के हिसाब से अगर स्प्रे डलाया जाए तो जो ये समस्या आपको देखने में आ रही है करेले की फसल में, ये एकदम से दूर हो जाएगी। और साथ ही में दोस्तों बोरोन का प्रयोग भी अवश्य करें, जिससे जो फ्रूट हैं उनकी स्मूथिंग, शाइनिंग ये सब ठीक रहे और जो टेढ़ेपन की शिकायत है वो भी ना हो। तीसरी जो चीज़ इसमें करनी है, जो इंसेक्ट ट्रैप होता है, जो कीड़े होते हैं वो उसमें चले जाएं और जो फलछेदक कीड़े हैं वो हमारी फसल को प्रभावित ना करें। क्योंकि दोस्तों ये लगभग दो एकड़ में फसल है और दो एकड़ बहुत बड़ी मात्रा होती है, इसमें खर्चा भी बहुत आता है। तो ऐसे में यदि फ्रूटिंग हमें नहीं मिलेगी, मार्केट में भाव नहीं मिलेगा, तो फिर हमारे किसानों को लॉस होता है। और लॉस इसीलिए क्योंकि हमें थोड़ी सी जानकारी कम रह जाती है, क्योंकि इन्होंने बाकी सारी चीज़ें लगाई लेकिन सल्फ़र जो है वो जड़ क्षेत्र में नहीं दिया। तो ऐसे में यदि आपके पास भी कोई ऐसी फसल हो, जैसे लौकी हो गई या फिर तोरई हो गई या फिर करेले की फसल हो गई, जिसके अंदर अगेती अंगमारी कह सकते हैं या फिर पीलापन जिसके कारण ग्रोथ रुकी हुई है, अगर ऐसा कुछ भी हो रहा हो तो आप भी अपनी फसल के अंदर सल्फ़र जो अच्छी क्वालिटी का हो, एग्रो स्टार के पास आता है सल्फ़र मैक्स, चूँकि उस सल्फ़र के अंदर दो तीन प्रकार की क्वालिटी होती हैं, वो सल्फ़र का तो कार्य करता ही है, साथ ही में जितने अदर माइक्रोन्यूट्रिएंट हमारी ज़मीन के अंदर पड़े हुए हैं उन्हें अपटेक करके पौधे तक पहुंचाने का काम भी वो करता है। तो वेस्ट ऑप्शन में मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि एग्रोस्टार का जो सल्फ़र मैक्स है उसे आप डलाएं, तो आपको देखने में आएगा जो ये पीलेपन की समस्या है, ग्रोथ ना होने की समस्या है, ये एकदम से ठीक हो जाएगी। और दोस्तों फिर इसके पाँच दिन बाद कोई भी अच्छा ग्रोथ प्रमोटर आप इसमें लगाएं, जिससे जो फंगल इन्फेक्शन है वो तो कंट्रोल हो और एकदम से हमारी जो फसल है वो अच्छे फुटाव के साथ फ्रूटिंग के लिए तैयार हो। तो इसके लिए आपको फास्टर नाम से एक एग्रोस्टार का आता है जिसमें प्रोटीन फोटोलाइसिस एक भरा होता है, तो वो बहुत ही लाजवाब चीज़ है। उससे एक चीज़ ये भी है कि एकदम से वेल भागती नहीं है, पकती नहीं है, तो आपको अच्छी फ्रूटिंग देगी। तो आज की वीडियो में केवल इतना ही। नमस्कार।